हेलो दोस्तों दोस्तों आज हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज नाइन पॉइंट वन के क्वेश्चन सेवन को। दोस्तों इस क्वेश्चन में कह रहा है कि from a point on the ground, मतलब ग्राउंड पे कोई एक पॉइंट है,
कह रहा है कि उस पॉइंट से the angle of elevation of the bottom and top of a transmission tower fixed at a top of a twenty metre high building are forty five degree and sixty degree respectively. तो इस क्वेश्चन में कह रहा है कि एक बीस मीटर बिल्डिंग है, बीस मीटर ऊंची बिल्डिंग है, ट्वेंटी मीटर, और उस बिल्डिंग के टॉप पर एक टावर फिक्स है, एक टावर फिक्स है। अब कह रहा है कि इस पॉइंट से जब हम इस टावर के बॉटम को देखते हैं, जब हम इस पॉइंट से टावर के बॉटम को देखते हैं तो यह एंगल कितना बनाता है, फोर्टी फाइव डिग्री। और कह रहा है जब हम इसके टॉप को देखते हैं तो यह एंगल कितना बनाता है, जब हम इसके टॉप को देखते हैं तो यह एंगल कितना बनाता है, यह एंगल बनाता है सिक्सटी डिग्री, यह एंगल सिक्सटी डिग्री बनाता है। इतना हुआ गाइस। अब हमें फाइंड क्या करना है, टावर की हाइट। टावर की हाइट क्या है, इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट, ये यही तो लेंथ है टावर की। अब हम नाम दे देते हैं ए बी सी डी, इतना हुआ गाइस। आपको ऐसे मोटा टावर नहीं बनाना है, आपको बस एक लाइन ही बनानी है जब भी आप इसको नोट्स में अपने लिखेंगे या किसी एग्जाम में करेंगे तो। इतना हुआ। हमें क्या फाइंड करना है, टावर की हाइट, मतलब ए बी हमें फाइंड करना है, हमें ए बी फाइंड करना है गाइस। ए बी को हम कैसे फाइंड कर सकते हैं गाइस, हमने देखा कि हमारे पास ट्रायंगल क्या है, एक एक ट्रायंगल है बी सी डी, एक बी सी डी एक ट्रायंगल है, और एक ट्रायंगल क्या है A D C, A D C ये है गाइस। हमने सोचा कि अगर हम इस ट्रायंगल बी डी सी से अगर हम डी सी के वैल्यू फाइंड कर लें और इस ट्रायंगल में हम ए सी के वैल्यू फाइंड कर लेंगे by help of D C. कैसे, चलिए देखते हैं। तो हम in triangle B D C लेते हैं लेते हैं in triangle B D C. तो हमें ये ट्रायंगल बी डी सी में क्या दिया गया है, बी सी, बी सी क्या है twenty metre, B C twenty metre दिया गया है, और हमें फाइंड क्या करना है, डी सी। तो हम कैसे फाइंड कर सकते हैं, तो हमें बी सी और डी सी में कुछ रिलेशन फाइंड करना होगा। बी सी क्या है गाइस, परपेंडिकुलर, और डी सी क्या है, बेस। परपेंडिकुलर और बेस में क्या रिलेशन हो सकता है, परपेंडिकुलर अपान बेस, ये किसके इक्वल होता है, ये tan theta के इक्वल होता है। तो यहाँ पर क्या होगा, tan theta, theta की वैल्यू क्या है यहाँ पर forty five degree, forty five degree is equal to perpendicular क्या है यहाँ पर बी सी, बी सी कितनी है twenty metre upon base, base हमें पता नहीं है डी सी, तो टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू होती है one is equal to twenty upon D C. तो यहाँ से क्या आएगा, यहाँ से आएगा D C is equal to twenty metre. तो हमें डी सी की वैल्यू ट्वेंटी मीटर मिल गई गाइस। अब हम क्या करेंगे, in triangle A D C, अब हम ट्रायंगल ए डी सी को लेंगे, in triangle A D C हमें इसमें क्या फाइंड करना है, ए सी।
ए सी हमें फाइंड करना है और हमारे पास वैल्यू क्या है, डी सी, मतलब हमें डी सी पता है, डी सी हमने फाइंड किया है अभी ट्वेंटी मीटर, इतना हुआ। अब हम डी सी और ए सी में क्या रिलेशन फाइंड करें कि हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाए। हमने देखा ए सी क्या है, ए सी परपेंडिकुलर है और डी सी क्या है, बेस। ए सी परपेंडिकुलर और डी सी बेस, तो परपेंडिकुलर अपान बेस ये किसके इक्वल होता है, टेन थीटा के होता है। अब यहाँ पर थीटा की वैल्यू क्या है, सिक्सटी डिग्री, तो ये हो जाएगा tan sixty is equal to perpendicular क्या है यहाँ पर ए सी, ए सी हमें फाइंड करना है, अपान हमें दिया क्या गया है डी सी, डी सी कितना है ट्वेंटी मीटर, टेन सिक्सटी की वैल्यू होती है root three is equal to हो जाएगा ए सी अपान ट्वेंटी। तो यहाँ से क्या आएगा, यहाँ से आएगा A C is equal to twenty root three metre, इतना हुआ। अब गाइस ए सी को हम ऐसे भी लिख सकते हैं A B plus B C. Guys A C क्या है, A B plus B C, हमें फाइंड क्या करना है, ए बी, ए बी ही तो टावर की हाइट है, तो यहाँ से क्या हो जाएगा ट्वेंटी रूट थ्री मीटर। अब गाइस बी सी की वैल्यू हमें पता है, बी सी क्या है ट्वेंटी मीटर, बिल्डिंग की हाइट क्या है ट्वेंटी मीटर, बी सी ही तो बिल्डिंग की हाइट है, तो हो जाएगा twenty metre plus A B is equal to twenty root three. तो यहाँ से क्या आएगा, ए बी की वैल्यू आ जाएगी twenty root three minus twenty, यहाँ से हो जाएगा twenty root three minus one metre. A B की वैल्यू हमारी आई twenty root three minus one metre.